गुड मॉर्निंग एवरीवन दोस्तों, आज है फिफ्थ ऑफ मई 2023 और हम लोग करेंगे The Hindu newspaper के एनालिसिस। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और आज फिर से कर लेकर आया हूँ आपके लिए कुछ टॉपिक्स। तो कौन कौन से टॉपिक हैं? आज एक बहुत बढ़िया और डिटेल्ड एक अच्छा खासा टॉपिक रहने वाला है सुसाइड के बारे में। तो किस सुसाइड के बारे में आज एक केस स्टडी हम लोग पढ़ने वाले हैं। वैसे तो ये पूरा जो टॉपिक है वो जम्मू एंड कश्मीर से रिलेट करता है, लेकिन यहाँ पे आपके अच्छे खासे डिटेल्ड नोट्स आपके बन जाएंगे। तो इस टॉपिक को बड़ा ध्यान से सुने। उसके अलावा मणिपुर के अंदर जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं, मेती जो कम्युनिटी है वहाँ पे जो शेड्यूल ट्राइब की डिमांड कर रही है, तो आप इसके बारे में पूरा डिटेल में बात करेंगे। मेती कौन होते हैं, प्रोटेस्ट क्यों कर रहे हैं, उसकी हिस्ट्री थोड़ा जानेंगे और थोड़ा सा वहाँ की ज्योग्राफी के बारे में भी बात करेंगे। उसके अलावा इंडिया और रशिया की एक बहुत इंपॉर्टेंट डील हुई थी कुछ समय पहले, जिसमें दोनों ने कहा था कि भैया हम लोग रुपी का यूज़ करेंगे ट्रेड के लिए, लेकिन उस अभी जो डील हुई थी उसको ऑफ कर दिया गया है। इसके पीछे रीजंस वगैरह क्या है थोड़ा वो देखेंगे। उसके अलावा बिहार के अंदर जो कास्ट सेंसस हो रहा था उसको अभी हाई कोर्ट ने आ, करने से मना कर दिया है, थोड़ा इसके बारे में जानेंगे। और एक बहुत बढ़िया सा एक एडिटोरियल दिया गया है आज ई एस पेपर थ्री में साइंस एंड टेक वाले सेक्शन से लीगो प्रोजेक्ट के बारे में, जिसमें इंडिया और यूएसए आपस में कोलैबोरेट कर रहे हैं, तो इसके बारे में बात करेंगे। चलिए जी, दोबारा बस आपको बताता चलूँ, एक छोटी सी अनाउंसमेंट है कि हम लोगों का एक कोर्स लॉन्च हो चुका है फर्स्ट ऑफ मई से। अभी इसके अंदर एडमिशन दो तीन दिन ओपन रहेंगे, अगर आप चाहो तो इसमें एडमिशन ले सकते हो। शाम को ten seven to ten P M तक आपकी क्लासेस होती हैं। अगर आप कॉलेज गोइंग हो, जॉब करते हो, तो आप आराम से इस क्लास को बाद में अटेंड कर सकते हो। रिकॉर्डिंग आपके पास रहती है, आप बाद में भी इसको देख सकते हो, कोई ऐसे इशू नहीं है। और पूरा सिलेबस आपका Prelims और मेंस के यहाँ से कवर करवाया जाता है। और ये WhatsApp नंबर आपको दिया हुआ है, आप इस पर क्लिक करके आप मतलब इस कॉल पे, मैसेज पे, जो भी आप करना चाहो आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए जी, तो Tele MANAS counsels Kashmir distressed calls. तो कश्मीर के अंदर एक हेल्पलाइन नंबर है one four four one four four one six और one eight double zero eight nine one four four one six. ये सर्विस जो है ट्वेंटी ट्वेंटी टू के अंदर शुरू हुई थी और ये बेसिकली डिस्ट्रेस कॉल के लिए है, यानी कि जो आदमी लोनली फील करता है, स्ट्रेस्ड फील करता है, सुसाइड थॉट्स आती हैं, तो यहाँ पे कॉल कर सकते हैं। जब से ये सर्विस ओपन हुई है पिछले साल से, तब से लेके अभी तक यहाँ पे दस हज़ार से भी ज़्यादा कॉल्स आ चुकी हैं। तो एक तो बड़ी बात यह है कि कॉल्स बहुत ज़्यादा आ रही हैं। दूसरी बात, जो यहाँ पे पैटर्न देखा गया है, मेल और फीमेल का दोनों ही अलग पैटर्न यहाँ पे देखने को मिला है। यूजली अगर आप देखेंगे जो मेल होते हैं, मेल में जो सबसे बड़ा कारण होता है वो है यहाँ पे देखिए अनएम्प्लॉयमेंट लिखा हुआ है और फाइनेंशियल डिस्ट्रेस लिखा हुआ है। फीमेल के जो है दूसरे इश्यूज भी जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है कि मैरिज रिगार्डिंग इश्यूज होते हैं, पोस्टपार्टम स्ट्रेस होती है, रिलेशनशिप ट्रबल होती है और पेरेंटल डिसएग्रीमेंट वगैरह होता है। तो दोनों के रीजंस आपको अलग अलग देखने को मिलेंगे। अगर आप देखें पिछली आ, आ, साल जो है जब ईद का दिन था, ईद वाले दिन भी, भी वहां पे जो है एक सौ उन्नीस डिस्ट्रेस कॉल्स वहां पे आई थी और यूजुअली हम देखें तो ये जो मेंटल इलनेस वाला इशू है या डिस्ट्रेस वाला इशू है हमारी सोसाइटी में बहुत अच्छे से रिकॉग्नाइज नहीं किया जाता है, लेकिन जब से ये कॉल हेल्प सेंटर ओपन हुआ है लोग खुल के अपनी बातें रखते हैं और खुल के उसके बारे में बात करते हैं। 65% जो वीमेन का कॉल आता है वो उनकी एज होती है 20 से लेकर 30 के बीच में होती है, मतलब यंग लोग हैं। एक तो बड़ी बात यहाँ पे ये नजर आ रही है, जिनमें से जितनी भी कॉल आ रही हैं 3000 कॉल ऐसी थी जो बहुत एक्यूट स्ट्रेस में चल रहा था, मतलब हल्का फुल्का नहीं, एक्यूट स्ट्रेस में चल रहा था। अब देखिए कितना हेल्प हुआ है, कितने केस यहाँ पे सोल्व हुए हैं वो तो एक अलग बात है, लेकिन जो ऑब्जर्वेशन है वो ये है जो इन्होंने यहाँ पे बताई है। जैसे कुछ इश्यूज जैसे इन्होंने यहाँ पे मेंशन किया है, जैसे डेटिंग वाला इशू है, सेक्सुअलिटी वाला इशू है, सेक्सुअल ओरिएंटेशन वाला इशू है। पहले इस तरह की बातें सोसाइटी में कोई सुनता नहीं था, बात नहीं होती थी, लेकिन अभी यहाँ पे लोग अपनी इस तरह की चीज़ें की बातें भी यहाँ पे करते हैं और रिलीव्ड महसूस करते हैं। तो ये मेंटल हेल्थ वाला इशू है। तो इसको अभी आ, सरकार ने कोशिश की है कि इसको आ, जम्मू कश्मीर में, लद्दाख में जो है दूसरे एरिया के अंदर भी सर्विस को एक्सपेंड किया जाएगा। तो ये तो हो गया केस, तो ये तो एग्जाम्पल आप आराम से एग्जाम में दे सकते हो। लेकिन कंटेंट क्या कहता है? कंटेंट यहाँ पे केस स्टडी के बारे में बात करता है। आज डिटेल में केस स्टडी हम लोग करेंगे। तो केस स्टडी का तो देखिए ऊपर जो ये पूरा कंटेंट है ये पढ़ने का कोई पूरा फायदा है नहीं, इसका खुद भी पढ़ सकते हो। Suicide represents the death of the despair and the anguish felt by the victim, unbearable suffering होती है। Each suicide signal the state's failure. अब यहाँ पे स्टेट का रोल आया है, मतलब देखिए इंडिविजुअल जो है वो तो हो ही रहा है, लेकिन स्टेट का भी यहाँ पे रोल होता है, क्योंकि जैसे फार्मर्स जो है सुसाइड करते हैं तो वो तो स्टेट का ही फेलियर है। जैसे स्टूडेंट सुसाइड करते हैं तो वो भी स्टेट का ही फेलियर होता है कहीं ना कहीं, क्योंकि उनको जॉब्स नहीं मिलती, अनएम्प्लॉयमेंट होता है, वो सारी चीज़ें। जैसे गर्ल्स हैं, जैसे विडोज हैं, राइट, विडो हमारी सोसाइटी में एक मार्जिनलाइज्ड सेक्शन में काउंट होता है, तो विडोज अगर सुसाइड करती हैं तो वह भी कहीं ना कहीं स्टेट का ही फेलियर है। गर्ल्स जो है सुसाइड करती हैं अलग अलग रीजन से, मोस्ट ऑफ द टाइम जैसे डोमेस्टिक वायलेंस वगैरह होता है, तो ये भी स्टेट का ही फेलियर है। तो स्टेट का भी एक यहाँ पे बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है अपार्ट फ्रॉम पर्सनल क्वालिटीज, ठीक है। तो वो सारी चीजें हैं। लेकिन केस स्टडी के पर्सपेक्टिव से यहाँ से मेनली चार क्वेश्चन बनते हैं अपने एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। Do you think taking one's own life is morally justified? तो क्या इसको मोरली जस्टिफाई किया जा सकता है? इसमें आ, कुछ फिलोसफर्स को हम लोग देखेंगे। उसके अलावा why there is a high suicide rate among youth, जैसे कि ऊपर हम लोगों ने एग्जांपल में भी देखा 65% जो कॉल्स आ रही थी वो 20 से लेकर 30 के बीच में आ रही थी। Why do developed states in India also have high suicide rate? मतलब यूजली ये कहा जाता है कि भैया जो गरीब स्टेट्स होते हैं उसकी बजाय वहाँ पे सुसाइड रेट ज़्यादा होता है, जो डेवलप्ड होते हैं पैसा वैसा जिनके पास होता है वहाँ पे, लेकिन ऐसा है नहीं। एक्चुअली में जो डेवलप्ड स्टेट है वहाँ पे ज़्यादा सुसाइड केस आते हैं। What steps can be taken, तो एक तो ये बात होगी भैया क्या किया जा सकता है। तो ये चार क्वेश्चन बेसिकली यहाँ पे केस स्टडीज में जो है वो आते हैं। तो थोड़ा सा पहला केस हम लोग क्वेश्चन हैंडल करते हैं। Do you think taking one's life is a morally justified? तो इसमें कई सारे फिलोसफर्स का यहाँ पे मेंशन किया गया है। कुछ फिलोसफर्स ने कहा है कि yes it can be justified, कुछ फिलोसफर्स ने कहा है कि नहीं it can not be justified. तो दोनों की ही लिस्ट यहाँ पे दिया गया है और यस एग्जाम के पर्सपेक्टिव से आपको याद करना पड़ता है ये सब कुछ। तो, तो चार पांच फिलोसफर्स को याद रखोगे तो काम हो जाएगा। जैसे जेरेमी बेंथन, ये तो हम लोग वैसे भी बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं एडमिनिस्ट्रेशन में भी। जेरेमी बेंथन की एक ने बुक लिखी थी हेरोडिनिस्टिक कैलकुलस, जिसमें इन्होंने ये कहा you may conclude that the although suicide offers utility by ending personal suffering the grief it causes other may outweigh its utility. तो जेरेमी बेंथन ने ये कहा कि यस एक जो सुसाइड कमिट किया जाता है वो एक यूटिलिटी हो सकता है, क्योंकि आपके जो ग्रीफ है आप उसको छुटकारा मिल जाता है, लेकिन कम से कम कैलकुलेट करना चाहिए। देखिए नाम में ही लिखा हुआ है कैलकुलस, कि जो आपकी यूटिलिटी है वो ग्रीफ से ज्यादा है या कम है। जो यानी कि आपके आसपास रहने वाले लोग हैं, जो सोसाइटी में आपके रिलेशन में रहने वाले लोग हैं, क्या वो उनको भी वो दुख पहुंचाएगा ना, तो इसको कैलकुलेट जरूर किया जाना चाहिए। तो उस सेंस में जो है आप इसको जस्टिफाई नहीं कर सकते। कांट ने भी यही कहा है एक तरह से, ठीक है, कि जो he who contemplate suicide should ask himself whether his action can be consistent with the idea of the humanity. तो इन्होंने ह्यूमैनिटी, ह्यूमैनिटी के पर्सपेक्टिव से बात किया है, तो उसके हिसाब से भी इन्होंने ये कहा कि नहीं, ऐसा होना नहीं चाहिए। सोशल कॉन्ट्रैक्ट की जो थियरी है which was given by Jean Jacques Rousseau, ठीक है, ये बहुत बड़े फिलोसफर रहे हैं रूसो, और उन्होंने भी ये कहा है कि every man has a right to risk his own life in order to preserve it. मतलब उन्होंने कहा है कि यस आप कर सकते हो इन केस आपकी वैल्यूज वगैरह अगर डिस्ट्रॉय वहां पे हो रही हैं। होब्स और लोक, तो इन्होंने तो बिल्कुल कहा है कि भाई जो सुसाइड होता है वो नेचुरल लॉज के बिल्कुल अगेंस्ट में है, तो ये बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। एरिस्टोटल ने भी कहा है अपनी एक बुक में, डिस्कशन ऑफ करेज में, that committing suicide to avoid pain and other undesirable circumstances is a cowardly act. तो उन्होंने इसको कोवर्डली एक्ट कहा है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। But yes there are some philosopher जिन्होंने कहा है कि इट कैन बी जस्टिफाइड। जैसे हेरोडोटस ने तो लिखा है कि when life is so burdensome death has become for man a sought after refuge. भैया जब लाइफ में बहुत बर्डन हो जाते हैं, चारों तरफ से आप घिर जाते हो समस्याओं से, तो उस केस में इसको जस्टिफाई किया जा सकता है एज पर हेरोडोटस। स्टोइसिज्म क्या कहता है, ये एक थ्योरी होती है स्टोइसिज्म की, जो ये कहता है कि यस, आ, मतलब आप अगर आप ऑनरेबल लाइफ नहीं जी पा रहे हो, आप डिग्निटी, डिग्निफाइड लाइफ नहीं जी पा रहे हो, अगर आपकी लाइफ में बहुत मिजरी चल रही है, तो उस केस में आप ये कर सकते हो। क्योंकि अगर आप ऑनरेबल लाइफ नहीं जी पा रहे हो तो भी आप क्या ही जी रहे हो यार, तब भी वो एक मौत जैसा ही है। अगर आप वर्चुअस लाइफ नहीं जी पा रहे हो, अपनी वैल्यू बेस्ड लाइफ नहीं जी पा रहे हो, तो उस केस में इट इज जस्टिफाइड। तो क्योंकि अगर आप वैल्यू बेस्ड लाइफ नहीं जी पा रहे हो तो आप ये समझ लीजिए आपकी सिर्फ बॉडी काम कर रही है, आपकी सोल तो ऑलरेडी डेड हो चुकी है एज पर स्टोइसिज्म। कन्फ्यूशियस, कन्फ्यूशियस ने भी ही कहा था कि मोरली आप इसको परमिशन कर सकते हो, बिकॉज, uh, हो, उन्होंने कहा है कि failure to follow certain values is worse than the death. जैसे आपकी कोई वैल्यूज हो सकती हैं, हर किसी की वैल्यूज होती हैं, <coughs> अगर आप अपनी वैल्यूज के हिसाब से अपनी जिंदगी नहीं जी पा रहे हो तो वो तो फिर मौत से भी बदतर है भाई, तो इसीलिए उसको किया जा सकता है एज पर कन्फ्यूशियस। डेविड ह्यूम ने भी इसको कहीं ना कहीं जस्टिफाई किया है, लेनर्ड पीकॉफ ने भी इसको जस्टिफाई किया है that society is justified when man's life owing to the circumstances outside of the person's control is no longer possible. An example might be a person with a painful terminal illness. जब बहुत ज़्यादा बीमारी या किसी को कैंसर हो गया, कोई ऐसी बीमारी हो गई जिसका कोई इलाज ही नहीं है, मतलब आपकी लाइफ का आपके ऊपर कंट्रोल ही नहीं रहा है, आपके सर्कमस्टेंसेस क्या होंगे वो बाहर से डिसाइड किए जा रहे हैं, तो उस केसेस में, अ, जो है वो उसको जस्टिफाई किया जा सकता है। जेकब एप्पल ने, अ, जो इसको थोड़ा क्रिटिसाइज किया था एक सेंस में, बट उन्होंने भी कहा है कि एक्सट्रीम केस में जब मेंटली इलनेस होती है तो उस केस में जस्टिफाई किया जा सकता है। तो ये तो कुछ फिलोसफर्स आपको पता होने चाहिए अपने आर्गूमेंट को रखने के लिए एग्जाम में अगर इस तरह से क्वेश्चन आता है तो। अपार्ट फ्रॉम दैट, यंग लोगों में जो सेकंड क्वेश्चन की हम लोग बात कर रहे थे, सुसाइड के केसेस बहुत ज्यादा क्यों हैं? Social pressure and the stigma, of course आजकल यूथ के ऊपर बहुत प्रेशर है कि आपको सक्सीड होना है हर हालत में, और सक्सेस की जो मेजरली डेफिनेशन है वो क्या है, मटीरियल है, आपके पास क्या गाड़ी है, बंगला है, घर है, क्या क्या है आपके पास है। तो वो एक तो उस वजह से सुसाइड बहुत प्रेशर बढ़ेगा यूथ के ऊपर। सोशल मीडिया में आप देख लीजिए, लोग कुछ भी पिक्चर्स डालते हैं तो उससे कंपेयर करने की कोशिश करते हैं, जिससे मेंटल हेल्थ इश्यूज होते हैं और लेटर ऑन वो एक्सट्रीम स्टेप ले लेते हैं। Anxiety over the uncertain failure, है ना, जैसे एजुकेशन में आप देखिए, जॉब्स में आप देखिए, कोई सर्टेनिटी ही नहीं है कि जॉब मिलेगी कि नहीं मिलेगी। एजुकेशन आपने ले लिया, अच्छा खासा पैसा खर्चा कर दिया, जिंदगी के 8-10 साल आपने एक कंपटीशन एग्जाम में डाल दिए या पढ़ाई में डाल दिए, लेकिन आपको पता ही नहीं है आपका फ्यूचर क्या होगा, तो उस वजह से भी जो है इस तरह की टेंडेंसीज बढ़ सकती हैं। साइकोलॉजिकली तो ऑफकोर्स क्योंकि सेल्फ एस्टीम कम हो जाता है, अब ज़िंदगी में 2-4 जगह से फेलियर मिल जाता है, सेल्फ एस्टीम खत्म हो जाता है, और लैक ऑफ सपोर्ट हमें नहीं है, एनकरेजमेंट हमें आसपास के लोगों से नहीं मिलता है, तो एक आइडेंटिटी क्राइसिस भी हो जाता है। और सबसे बड़ी बात है पर्पस, पर्पस नहीं है लाइफ में। ये जो वाई है ना, why, why I need to live my life in a certain way, तो वो कारण नहीं मिल पाता है। जब सिविल सर्विसेज की बात करते हैं तो यहाँ पे भी सबसे बड़ा एक ही सवाल आता है कि वाई, कि आपको क्यों करना है सिविल सर्विसेज। ये रीजन इतना स्ट्रोंग होना चाहिए तो जिस रीजन की वजह से आप हर रोज सुबह उठो एक्साइटमेंट के साथ कि मुझे क्यों बनना है IAS ऑफिसर, क्यों मुझे आईपीएस ऑफिसर बनना है। ये कारण अगर आपको मिल गया ना तो फिर आपको किसी एक्सटर्नल मोटिवेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है, कोई यूट्यूब पे आपको फालतू की मोटिवेशन स्पीच देखने की रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि वाई जितना स्ट्रोंग होगा ना, मोटिवेशन लेवल उतना ही हाई होता है। तो ये वाई नहीं मिल पाता है यूथ को, ये भी एक बहुत बड़ा रीजन है, भटकते रहते हैं। एक एक बहुत बड़ा रीजन ये भी हो सकता है कि ऑप्शंस बहुत ज्यादा हो गए हैं, क्या करें क्या ना करें, दुनिया भर के ऑप्शंस हैं, तो कंफ्यूजन रहता है बहुत समय तक, और फिर लेटर ऑन आपको वो कारण नहीं मिल पाता है, तो वो एक चीज़ यहाँ पे हो सकती है। लैक ऑफ इमोशनल सपोर्ट तो ऑफ कोर्स है, आजकल इंडिविजुअल सब कुछ होने की बात कर रहे हैं, my my rule my life, YOLO, इस तरह की चीज़ें चलती हैं, तो वो सब चीज़ें भी यहाँ पे गड़बड़ करती हैं, राइट। देखिए भगवत गीता के अंदर भी लिखा हुआ है, काउंसलिंग दी गई है, having a shoulder to cry on is the humanity's greatest blessing, है ना। अगर आप दुख में हो, दर्द में हो, आपके साथ एक बात कोई शेयर करने वाला होता है, आपको कंधा मिल जाता है रोने के लिए, बात करने के लिए, शेयर करने के लिए, तो ह्यूमैनिटी का सबसे बड़ा गिफ्ट है। गीता के अंदर भी इस बात को बोला गया है। कम्युनिटी बॉन्ड नहीं रहा है, आजकल इंडिविजुअलिस्टिक फैमिली हो गई है, ट्रेडिशनल जो कम्युनिटी थी, जॉइंट फैमिलीज वगैरह रहती थी, वो सब खत्म होता जा रहा है, वो सारी चीज़ें हैं। और मेंटल हेल्थ केयर क्राइसिस की हेल्प नहीं मिल पाती है, हॉस्पिटल्स नहीं है, मेंटल इलनेस को एक प्रॉपरली आइडेंटिफाई नहीं किया जाता है, सोसाइटी में इसके लिए टैबू की बात की जाती है, कोई थोड़ा सा मेंटल डिस्ट्रेस होता है तो लोग बोलते हैं पागल हो गया है, तो वो एक तरह का एटीट्यूड हमारे यहाँ पे बहुत गलत है। तो वो सारी चीज़ें हो गई। लेकिन डेवलप्ड स्टेट्स के अंदर जो है ज़्यादा सुसाइड क्यों देखने को मिलते हैं एज कंपेयर टू डेवलपिंग और द पुअर स्टेट, ये भी बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है भाई यहाँ पे। तो देखिए पहला कारण इन्होंने लिखा हुआ है कि that greater social comparison and the competition. जैसे जैसे आप एफ्लुएंट होते रहते हो, अमीर होते रहते हो, पैसा आपके पास आता रहता है, तब दूसरे से कंपेयर करना शुरू कर देते हो एक दूसरे को सक्सेस के लिए। आपके पास बाइक है, दूसरे पास गाड़ी है, गाड़ी है तो कौन सी गाड़ी है, तो वो मटीरियल जो चीज़ें होती हैं आप उसमें अपनी खुशी ढूंढने लगते हो, तो कंपेयर करने लगते हो। तो ये ज़्यादातर अमीर सोसाइटीज़ के अंदर देखने को मिलता है। इंडिविजुअलिज्म एंड द आइसोलेशनिज्म, हर कोई अकेला रहना पसंद कर रहा है, किसी की सपोर्ट नहीं है, फैमिली सपोर्ट नहीं है, कम्युनिटी बॉन्ड नहीं है, तो जब किसी को हेल्प की रिक्वायरमेंट होती है तो वो अकेला महसूस करता है। इवन एफ्लुएंट सोसाइटी में किसी की हेल्प मांगना अपने आप में ही एक स्टिग्मा है। हेल्प मांगने को ये समझा जाता है कि यार ये आदमी खुद की प्रॉब्लम से डील नहीं कर सकता, इसलिए हेल्प मांग रहा है, तो वो उस वजह से हेल्प मांगने से झिझकते हैं, तो वो सारी चीज़ें होती हैं। हेडोनिस्टिक ट्रेडमिल, हाँ ये उसी के बारे में बात कर रहा हूँ कि मटीरियल चीज़ों के पीछे भाग रहे हैं ना दुनिया। हमें लगता है कि मटीरियल चीज़ें, अच्छा मोबाइल आएगा, अच्छा लैपटॉप आएगा, अच्छी गाड़ी आएगी तो शायद मुझे खुशी मिल जाएगी, उसी के अंदर घूमते रहते हैं। तो वो कंजप्शन पैटर्न के अंदर जो है वो बैठे रहते हैं, अठारह घंटे काम करते हैं, बीस घंटे काम करते हैं, और पैसा आएगा, खुशी आएगी, लेकिन वो आती नहीं है क्योंकि कम्युनिटी सपोर्ट आपके पास है नहीं। एग्जिस्टेंशियल जो है क्राइसिस भी बहुत लोगों को हो जाता है, वो वाई नहीं मिल पाता, क्यों? Meaning and the purpose of life. आप भागते रहते हो, पैसा कमाते रहते हो, चीज़ें आती रहती हैं, फिर भी आपको कुछ कमी नज़र आती है, वो सारी चीज़ें है ना, तो वो सब यहाँ पे होता है। नियो लिबरल एथिक्स की, जैसे हम लोग डेवलप्ड कंट्रीज़ के जो आइडियाज़ हैं, लाइफस्टाइल है, उसको अडोप्ट कर रहे हैं। Free market, self interest, my life my rules, है ना, you only live once, ruthless competition हो गया भैया सक्सेस के लिए। तो सोसाइटी में जो है इनइक्वालिटी बढ़ रही है, सेल्फिशनेस बढ़ रही है, लैक ऑफ एम्पैथी है, इमोशंस नहीं हो रहे हैं लोगों के अंदर, कंपैशन की कमी नज़र आती है, वो सारी चीज़ें हैं। ट्रेडिशनल जो स्ट्रक्चर थे हमारे फैमिली स्ट्रक्चर, वो ख़त्म होते चले जा रहे हैं, मॉडर्नाइजेशन की तरफ हम लोग जा रहे हैं, ट्रेडिशनल सोशल सपोर्ट वगैरह ख़त्म होता जा रहा है। मेंटल हेल्थ केयर का गैप तो ऑफकोर्स यहाँ पे है ही।
अ, हम लोग हॉस्पिटल्स में नहीं जाते, साइकोलॉजिस्ट भी नहीं है हमारी सोसाइटी के अंदर, है ना। तो एक साइलेंट सफरिंग होती रहती है, घर लोग घुटते रहते हैं, सैड सॉन्ग सुनते रहते हैं और अल्टीमेटली वो सब चीज़ें हो जाती हैं। What steps can be taken, तो ये तो सबसे लास्ट वाला पॉइंट है, क्या किया जा सकता है। तो पहली बात तो सेंस ऑफ पर्पस की बहुत रिक्वायरमेंट है भैया लाइफ में, है ना। करेज, टॉलरेंस, एम्पैथी, कंपैशन, ये सब चीज़ें डेफिनेटली होनी चाहिए। वाई जो रीज़न है, वाई ज़िंदगी जीनी क्यों है, कैसे जीनी है, ये बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यंग लोगों को सिर्फ मटेरियल चीज़ों के पीछे ही नहीं भागना चाहिए, बल्कि क्रिएटिविटी के पीछे भी भागना चाहिए, जैसे art, music, writing, volunteering, sports वगैरह। ये लाइफ में एक सेंस ऑफ पर्पस देते हैं और अपने माइंड को डाइवर्ट भी करके रखते हैं, खुशी महसूस होती है, है ना। 24 घंटे हम लोग सिर्फ मटेरियल चीज़ों के पीछे भागते रहेंगे तो वो ठीक नहीं है। Problem solving skills, critical thinking, mindfulness, resilience, meditation वगैरह करिए, वो सब चीज़ें डेफिनेटली यहाँ पे होनी चाहिए। बुद्धिज़्म, अ, के कुछ कोर आइडियाज़ को हम लोग यहाँ पे, अ, ले सकते हैं, जैसे इम्परमानेंस, अटैचमेंट ज़्यादा किसी चीज़ से नहीं होनी चाहिए। जैसे बुद्धा ने कहा कि अटैचमेंट ही सभी दुखों का कारण होता है। कंपैशन जो है वो हर चीज़ के लेके होना चाहिए। भगवत गीता के अंदर भी कितनी अच्छी अच्छी बातें कही गई हैं। जैसे हम लोग कोई काम करते हैं, पढ़ाई करते हैं या कोई भी जॉब करते हैं, तो हमारा फोकस किसके ऊपर रहता है? हमारा फोकस रहता है आउटपुट के ऊपर, रिजल्ट के ऊपर फोकस रहता है। रहना भी चाहिए, लेकिन रिजल्ट के ऊपर इतना फोकस नहीं होना चाहिए कि बाई चांस अगर वो रिजल्ट नहीं आया तो आप मेंटल इलनेस में चले गए। तो भगवत गीता में कहा है कि वंस पर्पस और duty without expectations of the result, maintaining maintaining equanimity of the mind, mind को शांत रखिए, and realising the eternal indestructible nature of the soul. देखिए वैसे भी अगर आप बॉडी मर जाती है तो सोल तो फिर भी जिंदा रहती है, तो सिर्फ बॉडी जाने से दुख दर्द होंगे कम हो जाएंगे ऐसा भी जरूरी नहीं है, है ना। सोल तो क्योंकि अजर अमर होती है। और आप रिजल्ट के ऊपर इतना फोकस मत कीजिए कि आप सिर्फ उसके बारे में ही सोचते रह जाओ। अपना कर्म करिए, प्रोसेस के ऊपर, अ, बिलीव करिए, और जो रिजल्ट आएगा, क्योंकि, क्योंकि आपका कंट्रोल प्रोसेस के ऊपर हो सकता है थोड़ा बहुत, लेकिन रिजल्ट के ऊपर आपका कंट्रोल नहीं होता है 100%। तो ये कुछ चीज़ें जो है गीता के अंदर कही गई, तो ये चीज़ हम लोग चीज़ें सीख सकते हैं। Mental health awareness of course लोगों को एजुकेट करना चाहिए स्कूल के अंदर, कॉलेजेस के अंदर, कि भाई पहचानिए जो मेंटल स्ट्रेस होती है तो उसके कुछ कारण क्या होते हैं, तो अग-, अगर हमें आइडेंटिफाई कर सकते हैं तो उसका सोल्यूशन भी मिल जाएगा। सोशल कनेक्शन बनना बहुत ज़रूरी है। सोशल कनेक्शन मतलब सोशल मीडिया नहीं है, हो सकता है सोशल मीडिया में ऐसी बात नहीं है, लेकिन रियल कनेक्शन जो होते हैं अपने आसपास के जो लोग होते हैं, फ्रेंड्स, रियल फ्रेंड्स जो होते हैं, उससे को है ज़्यादा सपोर्ट मिलता है rather than social media. Improve access to the counselling. Social media की तो हालत बहुत ख़राब है भाई। सोशल मीडिया पे तो अगर आपने किसी ने लिख दिया ना, एक बार किसी ने लिख दिया था that I am quitting my life, I am going to commit suicide, उसके ऊपर भी जो है पचासों लाइक आ जाते हैं।
ये हालत है सोशल मीडिया का, तो, तो उस पर तो ज़्यादा बिलीव भी मत करिए। Improve, uh, access to counselling, yes, health care facilities होनी चाहिए यूथ के लिए। लिमिट सोशल मीडिया यूज, तो यहाँ पे साफ साफ लिखा ही हुआ है, क्योंकि सोशल मीडिया सब एक दूसरे को कंपेयर करते हो कि उसकी लाइफ तो बहुत अच्छी चल रही है, वो तो ट्रैवल कर रहा है, उसके पास तो गाड़ी है, बंगला है, वो सब कुछ नहीं होता, सिर्फ दिखावे के लिए होता है। उसकी लाइफ में भी झंझट चल रहे होते हैं बहुत सारे, वो सिर्फ फेक होता है। तो इन चीज़ों से थोड़ा सा एंग्जाइटी होती है हमें, आ, इन हमें अपने आप को कम महसूस होता है, तो वो सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए, रियल चीज़ों के ऊपर फोकस करना चाहिए। और प्रोवाइड सोशल क्राइसिस सपोर्ट, जैसे हेल्थ जो ऊपर हम लोगों ने सपोर्ट की बात की, हेल्प सेंटर की, उस तरह की चीज़ें पूरे देश में होनी चाहिए। तो these are some of the things. तो इस आर्टिकल काफ़ी अच्छा है, डिटेल आर्टिकल है, तो मैंने अच्छी खासी इसके ऊपर डिस्कशन भी किया है, तो थोड़ा इसका आप देख सकते हो। Many killed in riots in the Manipur. Manipur के अंदर कुछ लोगों की डेथ हो गई, कितनी हुई है वो हमें नहीं पता है, लेकिन भैया भयंकर रूप से वहाँ पे राइट्स हो रहे हैं। आ, जो है सीधा सीधा वहाँ पे, आ, शूटिंग का जो है ऑर्डर दे दिया है, शूट एट साइट का ऑर्डर दे दिया गया है, वहाँ पे 144 धारा लगा दी गई है। तो सिचुएशन काफ़ी टेंस है वहाँ के ऊपर। लेकिन इसकी शुरुआत कहाँ से हुई, हालांकि इसकी एग्जैक्टली शुरुआत हमें नहीं पता, लेकिन जो आर्टिकल्स मैंने पढ़े उसके बारे में तो यही कहा गया है। देखिए, पहले मणिपुर की आपको थोड़ी ज्योग्राफी बता देता हूँ। मणिपुर की ज्योग्राफी ऐसी है कि मणिपुर के जो आपको साइड में नजर आता है वो है हिल एरियाज हैं, और मणिपुर के सेंटर में जो है वो वैली एरिया है, वैली, और वैली एरिया जो प्लेन एरिया होता है ऑफ कोर्स। और जो ज्योग्राफिकल, जो साइड में जो माउंटेनियस एरियाज हैं, हिली एरियाज हैं, वहां पे रहते हैं ट्राइबल्स, ठीक है। लेकिन जो बीच में वैली वाला एरिया है यहाँ पे रहते हैं मेती, ठीक है, मेती पॉपुलेशन रहती है। तो 60 टू 70% जो पॉपुलेशन है मणिपुर की वो मेती पॉपुलेशन है, जो रहते हैं इस बीच वाले एरिया में। ओनली 10% एरिया है ये बीच वाला, मतलब मणिपुर का जो 10% प्लेन एरिया है वहां पे 60% मैती लोग रहते हैं, और जो आसपास का माउंटेनियस 90% रीजन है वहां पे सिर्फ और सिर्फ 30%, अ, जो है ट्राइबल पॉपुलेशन रहती है। तो ज्योग्राफी तो एक अपने आप में थोड़ी सी वहां पे इशू है, तो जिसकी वजह से जो वैली वाला रीजन है ना, ये काफी ज्यादा पॉपुलेशन इसके अंदर बहुत ज्यादा बढ़ गई है, डेंसिटी बहुत ज्यादा हावी हो गई है। एक तो ये रीजन है। तो जो चीज आपको मैंने बताई वो तो आप यहाँ पे देख ही सकते हो। शुरुआत कहाँ से होती है? ऐसा माना जाता है कि म्यांमार से कुछ ट्राइबल जो है वहां पे आए, अभी भी आ रहे हैं, पहले भी आए थे, जो कि यूजुअली, अ, जो है कुकी ट्राइब से बिलोंग करते हैं, कुकी जोमी ट्राइब। ये म्यांमार से आए और ये कुछ हिली एरियाज में सेटल हो गए, और यहाँ पे ये लोग क्या करते हैं, पोपी कल्टीवेशन करते हैं, मतलब अफीम वगैरह की खेती करते हैं। और जो इस समय मणिपुर की प्रेजेंट गवर्नमेंट है उसने एंटी ड्रग कैंपेन चलाया हुआ है, तो बहुत सारे पॉपी फील्ड्स वगैरह को उन्होंने डिस्ट्रॉय कर दिया। और यहाँ पे जो ये कुकी जोम-, जोमी जो लोग थे, कुछ गांव वगैरह में जो अफीम की खेती किया करते थे, उनको वहां से डिस्प्लेस कर दिया, जिसकी वजह से प्रोटेस्ट वहां पे शुरू हुए। और वो प्रोटेस्ट फिर बाद में एक ट्राइबल सो-, सोलिडारिटी रैली लगाई चलाई गई मेती लोगों के द्वारा, और फिर वो क्लैश वगैरह यहाँ पे शुरू हो गए, वो एसटी स्टेटस का डिमांड करने लगे। मतलब कई सारी चीज़ें मिक्स हो गई यहाँ पे। बेसिकली शुरुआत हुई थी पॉपी कल्टीवेशन से, और फिर लेटर ऑन कुकी जोमी, अ, जो ट्राइबल कम्युनिटी हैं, अ, ये भी ये, अ, मेतीज के अगेंस्ट में प्रोटेस्ट कर रही हैं, और जो मेती पॉपुलेशन है वो अपनी रिजर्वेशन के लिए, मतलब एसटी स्टेटस के लिए डिमांड कर रहा है। तो ये तो इशू वहाँ पे करंटली चल रहा है। मेती लोग कौन होते हैं वैसे मैंने आपको बता ही दिया है। मेती, अ, जिसमें मेती, मेथी, अ, मणिपुरी आप इसको कह सकते हो, ये वैष्णवाइट हिंदू, अ, रिलीजन को, अ, फॉलो करते हैं, अ, और ये नॉर्थ ईस्टर्न, अ, रीजन में या सेंटर में जो वैली वाला रीजन है मेस मोजरली वहाँ पे रहते हैं। इनके अंदर एक जो है कोऑपरेटिव सेविंग और क्रेडिट इंस्टीट्यूशन का सिस्टम चलता है, मतलब लोग आपस में पैसा इकट्ठा करते हैं और फिर एक किसी को हेल्प चाहिए होती है तो वहाँ से पैसा दे देते हैं। ट्रेडिशनल, जो हमारा कन्वेंशनल या जो मॉडर्न जो बैंकिंग सिस्टम है उसके अंदर ये लोग ज़्यादा बिलीव नहीं करते हैं, खुद ही एक दूसरे की हेल्प करते हैं। और तिब्बतन बर्मीज लैंग्वेज ये बोलते हैं। हॉर्स ब्रीडिंग एक बड़ा ही यूनिक सा एक प्रोफेशन होते हैं जो ये लोग करते हैं, और पोलो जो है इनका सबसे फेवरेट स्पोर्ट है और ये वहाँ का, अ, अ, स्टेट स्पोर्ट भी है। उसके अलावा फील्ड हॉकी, बोट रेसिंग वगैरह वो सब यहाँ पे किया जाता है। तो ये तो थोड़ा आपको इनके बारे में पता होना चाहिए। आर्गुमेंट क्या दिया जा रहा है, देखिए 2013 के अंदर, अ, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स ने, अ, यूनियन जो मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स है उसने म-, मणिपुर की स्टेट गवर्नमेंट को रिकमेंडेशन दिया था about including Meitei community in the ST list, लेकिन वो नहीं किया गया था। मतलब 10 साल पहले का रिकमेंडेशन था, अब तक इसको लागू नहीं किया गया। तो मेती लोगों का ये कहना है कि भाई जब रिकमेंडेशन आ गई थी आपके पास 10 साल पहले तो आप कर दीजिए, क्यों नहीं कर रहे हो? क्योंकि 1949 से पहले मेती लोगों को ऑलरेडी एसटी का स्टेटस मिला हुआ था, लेकिन जब सेपरेट स्टेट बना तो वो स्टेटस यहाँ से हट गया। ये चीजें हुई क्योंकि एसटी स्टेटस मिलने से क्या होगा, जो वहाँ के लैंड राइट्स हैं, जो एंसेस्ट्रल ट्रेडिशनल जो कल्चर हेरी लैंग्वेज है, उनको स्पेशल अधिकार मिल जाते हैं, तो जिसकी वजह से उनका जो, अ, लोकल कल्चर है वो प्रिजर्व होता है एसटी स्टेटस मिलने से। तो वो इसकी डिमांड कर रहे हैं कि भैया बाहर के लोग हमारे यहाँ पे आ रहे हैं, ऑफिस खोल रहे हैं, स्कूल खोल रहे हैं, आ रहे हैं, जॉब्स कर रहे हैं, तो उसकी वजह से हमारा जो ट्रेडिशनल जो कल्चर है वो खत्म होता जा रहा है। तो अगेंस्ट आउटसाइडर्स जो है हमें, अ, प्रोटेक्ट करना है, वो सब चीज़ें इन्होंने यहाँ पे बोली है। क्योंकि बीच में जो वैली वाला रीजन है, इम्फाल वैली, वो श्रिंक होती जा रही है, ज़्यादा लोग बाहर वाले उसमें आ रहे हैं, तो ये रीजन यहाँ पे है। तो what are, why are the tribal groups against ST status of the Meitei? अब मेती तो ये डिमांड कर रहे हैं, ये रीजन है उनके पास, लेकिन जो दूसरे ग्रुप्स हैं वो मेती के अगेंस्ट में क्यों बात कर रहे हैं? तो उनका ये कहना है भैया पहली बात तो डेमोग्राफी, मेती लोग ऑलरेडी 60-65% पॉपुलेशन में हैं, तो आप उनको एसटी स्टेटस मत दीजिए। पॉलिटिकली एडवांटेज, ज़्यादातर जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं या जो एमएलएज हैं वो मेती कम्युनिटी से ही आते हैं, तो पॉलिटिकली काफ़ी स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी है ये ऑफ कोर्स। एजुकेशनली भी बहुत स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी है, क्योंकि मोस्टली जो स्कूल और कॉलेजेस वगैरह हैं वो वैली के अंदर हैं, जहाँ पे मेती पॉपुलेशन पढ़ाई करती है। तो क्योंकि एजुकेशन उनके पास है तो ज़्यादातर जॉब वो भी मेती लोगों के पास ही हैं।
तो भैया कहाँ से बैकवर्ड है? बैकवर्ड तो है ही नहीं, तो आप इनको एसटी स्टेटस क्यों दे रहे हो? दूसरी बात, अगर आप मेतीज को एसटी स्टेटस दे दोगे, क्योंकि मेती लोगों के पास पैसा है as compare to other tribal communities, तो हिली एरियाज जो हैं जहाँ पे यूजली दूसरे जो ट्राइबल्स रहते हैं, तो ये क्या होगा, दूसरे जो ट्राइबल्स रहते हैं वहां पे जाके जमीन खरीदना शुरू कर देंगे हिली एरियाज के अंदर, तो वहां पे भी मेती की पेनिट्रेशन हो जाएगी, है ना। और जो मेती लोगों की जो लैंग्वेज है ऑलरेडी इसको एक, अ, कॉन्स्टिट्यूशन के 8 शेड्यूल में डाल दिया गया है। तो ये कहना कि हमें हमारी लैंग्वेज को प्रोटेक्ट करो, तो वो तो वैसे आर्गुमेंट है ही नहीं, क्योंकि ऑलरेडी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर उसको प्रोटेक्ट किया गया है। तो these are some of the arguments of the both parties, जो थोड़ा सा आप यहाँ पे इस इशू को समझने के लिए कर सकते हो। ठीक है जी, चलिए। India Russia set to suspend talks to settle trade in the rupee. तो आपको पता ही है कि इन-, रशिया जो है इंडिया का सबसे बड़ा ऑयल इंपोर्टर बन गया है, और जो रशिया से हम लोग ऑयल इंपोर्ट करते हैं उसको अपने यहाँ पे रिफाइनरीज के अंदर रिफाइन करते हैं और फिर बाद में उसको यूरोप को एक्सपोर्ट कर देते हैं। खैर ये आज का टॉपिक नहीं है। टॉपिक ये है कि क्योंकि रशिया के ऊपर सैंक्शंस बहुत सारे लगाए गए हैं अमेरिका के द्वारा, तो डॉलर के अंदर ट्रेड करना काफ़ी मुश्किल हो गया है अमेरिका, अ, रशिया के द्वारा, क्योंकि रशिया के कई सारे बैंक्स को स्विफ्ट सिस्टम से बाहर कर दिया गया था। तो रशिया और इंडिया ने सोचा कि भाई हम लोग डॉलर में ट्रेड नहीं करेंगे, हम लोग रूपी में ट्रेड करेंगे। ठीक है जी। तो रशिया से जो भी ऑयल वगैरह आएगा इंडिया में, हम उसको रूपी में पेमेंट करेंगे और वो रशिया चला जाएगा, वो रुपया चला जाएगा रशियन बैंक्स के अंदर। अब वैसा ही हुआ, तो बहुत सारा रुपया रशिया के बैंक में चला गया क्योंकि हम लोगों ने उनको रुपी में पेमेंट किया। लेकिन भाई रशिया से इस रुपी को कोई ले ही नहीं रहा है। देखिए हमारे बीच में तो चल रहा है ट्रेड डेफिसिट, हम लोग मोस्टली रशिया से इंपोर्ट करते हैं, एक्सपोर्ट बहुत कम करते हैं। तो बहुत सारा रुपया रशिया के बैंकों में बे-, वो पड़ा हुआ है ज्यों का त्यों, क्योंकि उस रुपया को कोई और एक्सेप्ट ही नहीं कर रहा है, ना उसको चाइना कर रहा है, ना जापान कर रहा है, ना यूक्रेन कर रहा है, कोई भी नहीं कर रहा है। तो रशिया का यह कहना है कि भाई ऐसे काम नहीं चलेगा। ठीक है, 40 बिलियन आसपास जो सरप्लस है वो रशिया के बैंकों में हमारा हो गया है, which is not desirable by other countries. तो रशिया ने कहा कि भाई मैं आपके आगे हाथ जोड़ता हूं, मुझे और रुपया नहीं चाहिए, क्योंकि एज लॉन्ग एज आपकी करेंसी को कोई और मांगेगा नहीं तो आप उसको यूज नहीं कर सकते हो। तो या तो रशिया को, रशिया किसमें पेमेंट मांग रहा है, वो रशिया पेमेंट मांग रहा है भाई या तो आप मुझे डॉलर में कर दीजिए, डॉलर में नहीं करोगे तो जैसे यूएई की करेंसी है दिरहम वगैरह, आप उसके अंदर कर दीजिए, है ना, या हो सकता है चाइनीज करेंसी के अंदर भी कर दो, क्योंकि चाइनीज करेंसी भी काफी कंट्रीज में एक्सेप्ट की जाती है, अफ्रीकन कंट्रीज वगैरह में उधर चला जाता है वो तो, लेकिन रुपए में मत करिए। तो हमारा जो ये वोस्त्रो वगैरह अकाउंट का जो पूरा सिस्टम था वो ऑलमोस्ट फ्लॉप हो चुका है अनफॉर्चुनेटली, और रशिया ने ऐसा बोला है। लेट्स होप आगे क्या होगा, इसमें थोड़ा न्यूज़ को हम लोग आगे भी कवर करेंगे। आ, बिहार ने कुछ समय पहले कहा था कि हम लोग बिहार में कास्ट सेंसस करेंगे। वैसे बिहार में बहुत समय से कास्ट सेंसस की डिमांड होती रहती है, तो जब सेंट्रल गवर्नमेंट ने मना कर दिया तो बिहार की स्टेट गवर्नमेंट ने खुद इस जिम्मेदारी को उठाया। उन्होंने कहा कि भैया हम लोग खुद करेंगे। तो बिहार के अंदर हो रहा था कास्ट सेंसस, दो फेज में होना था। फर्स्ट फेज तो ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है, सेकंड फेज शुरू होने वाला था, लेकिन हाई कोर्ट के अंदर ये मामला गया बिहार में, और हाई कोर्ट ने कहा कि नहीं नहीं नहीं, आप इसे इमीडिएटली रोक दीजिए, ये कास्ट सेंसस नहीं होगा, और उसको जो है जुलाई का समय दिया गया है, अगली डेट जो दी गई है, तो कास्ट सेंसस रुक गया है। क्या कारण है हाई कोर्ट ने ऐसा क्यों कहा? हाई कोर्ट का यह कहना है कि caste census is also a census, नाम में ही उसके सेंसस है, और सेंसस मतलब पॉपुलेशन सेंसस, गणना, जनगणना, और जनगणना जो होती है, सेंसस होता है, वो यूनियन गवर्नमेंट का पार्ट होता है, स्टेट गवर्नमेंट सेंसस नहीं कर सकती, इसलिए कास्ट सेंसस वो कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट में है, ये यूनियन की पावर के अगेंस्ट में है, इसीलिए आप इसको रोक दीजिए। इस हाई कोर्ट ने तो फिलहाल यही आर्गुमेंट दिया है, आगे जब केस जाएगा तब इसके बारे में और आगे चर्चा करेंगे। ठीक है जी, चलिए आज का है एडिटोरियल क्या कहता है, a boost for science, a wider window to the universe. तो ये मामला है क्या, लीगो के बारे में है। लीगो, ठीक है, लीगो का मतलब होता है laser interferometer gravitational wave observatory. Laser interferometer, laser interferometer gravitational wave observatory, LIGO क्या है, थोड़ा सा आपको इसका बेसिक मैं बताता चलता हूं। हमारे पास होती हैं जी ग्रेविटेशनल वेव्स। जैसे स्पेस होता है, उस स्पेस के अंदर बहुत सारी सेलेस्टियल बॉडीज होती हैं, सोलर सिस्टम होता है, galaxies, neutron star, black hole, supernova explosion, बहुत कुछ होता है स्पेस के अंदर। तो, तो जैसे सन है, ठीक है, सन का ग्रेविटेशनल फील्ड जो है वो अर्थ के ऊपर पड़ रहा है, सन का ग्रेविटेशनल फील्ड इंपैक्ट जो है वो दूसरे प्लैनेट्स के ऊपर भी पड़ रहा है, सन का खुद का, अर्थ का, अर्थ का दूसरे प्लैनेट्स का खुद का भी ग्रेविटेशनल फील्ड होता है। तो आइंस्टाइन ने 1916 में यह कहा था कि ये जो पूरा स्पेस है ना, ये एक कपड़े जैसा फैब्रिक है, स्पेस टाइम फैब्रिक होता है, जिसके अंदर ग्रेविटेशनल वेव्स चलती हैं, ग्रेविटेशनल वेव्स चलती हैं। जैसे कोई सुपरनोवा एक्सप्लोजन हुआ, कोई ब्लैक होल आपस में मर्ज हुए, या कोई एक्सप्लोजन, बहुत बड़ा एक्सप्लोजन हो गया, तो जिसकी वजह से पूरा जो स्पेस है ना, इस स्पेस के अंदर जो है रिपल्स पड़ जाते हैं, डिस्टर्बेंस हो जाती है, और फिर उसके थ्रू ग्रेविटेशनल वेव ट्रेवल करती हैं। ऐसा आइंस्टाइन ने 1916 में कहा था। तो ये जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये ग्रेविटेशनल वेव कई तरह से क्रिएट हो सकती है। मतलब जैसे आप देख लीजिए, कपड़ा है या कोई कपड़ा है, उस कपड़े के अंदर आपने क्या डाला, यहाँ पे कंकर डाली, छोटी सी कंकर डाली, तो डिस्टर्बेंस तो होगी। आपने उसके अंदर बड़ा पत्थर डाला उससे भी डिस्टर्बेंस होगा, है ना। तो ये जो जैसे छोटा पत्थर मतलब छोटा एक्सप्लोजन, बड़ा पत्थर मतलब बड़ा प्लेनेट, सन, ब्लैक होल, कुछ भी हो सकता है। तो ये एक पूरा कपड़े जैसा फैब्रिक होता है स्पेस, जिसके अंदर ये अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स होते हैं, जिसकी वजह से रिपल्स क्रिएट होते हैं। तो जैसे सुपरनोवा एक्सप्लोजन हुआ तो थोड़ा रिपल क्रिएट हो गया, डिस्टर्बेंस हो गई। कोई बड़ा स्टार ऑर्बिट करता है एक दूसरे को, उससे भी हो जाता है। ब्लैक होल वगैरह जब मर्ज करते हैं तब भी हो जाता है। न्यूट्रॉन स्टार वगैरह मर्ज करते हैं तब भी हो जाता है। तो ये डिस्टर्बेंस वहां पे होती रहती है। तो 1916 में अल्बर्ट आइंस्टाइन ने हमें यह बताया था, लेकिन इसके लिए हमारे पास कोई एक्सपेरिमेंट नहीं था आइंस्टाइन के बताने के बाद। फाइनली 2015 में, मतलब समझ के देखिए 100 साल के बाद एक्सपेरिमेंट हुआ अमेरिका में लीगो ऑब्जर्वेटरी के अंदर, जिसमें से पहली बार हम लोगों ने ग्रेविटेशन वेव को ऑब्जर्व किया। देखिए पता तो था हमें ग्रेविटेशन वेव होती है कुछ ना कुछ, लेकिन एविडेंस नहीं था। एविडेंस कब मिला? 2015 के अंदर, और इसलिए लीगो को उस समय नोबेल प्राइज भी दिया गया था। 1916 का जो डिस्कवरी थी वो 2015 के अंदर हम लोगों ने किया। ये बड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है और एग्जाम में ग्रेविटेशन वेव को ऑलरेडी Prelims में भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, राइट। तो एक तो आपको ये पता होना चाहिए। दुनिया में कई जगह पे लीगो लैब्स जो है बनाई गई है, इटली वगैरह के अंदर भी है, फ्रांस में भी है, अमेरिका में सबसे बड़ी है। अभी अमेरिका का जो इंस्टीट्यूट है United States National Science Foundation ने इंडिया के साथ हमारा जो राजा राम, राजा Ramanna centre for advance technology है, आर आर सी ए टी, उसके साथ मिलकर, जो कि डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंडर में काम करता है, इंडिया में भी एक लीगो ऑब्जर्वेटरी बनाने का फैसला किया है, जिसमें इंडिया 320 मिलियन डॉलर इन्वेस्ट करेगा। तो अब ये देख लीजिए कि इंडिया में ये अपने आप का पहला, अपने आप का पहला ही है, largest and the first one जो इतने बड़े लेवल पे बनाया जाएगा इंटरनेशनल कोलैबोरेशन के साथ, महाराष्ट्र में इसको बनाया जाएगा, राइट। तो ये तो थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए। बाकी इसमें हम लोग क्या करते हैं, लेजर लाइट का यूज करते हैं, नाम में ही इसके अंदर लेजर आता है, लीगो में लेजर, एल, एल फॉर लेजर। तो ये जो लेजर टेक्नोलॉजी का यूज किया जाता है, इससे कहते हैं इंटरफेरोमीट्री। क्योंकि जो सुपरनोवा एक्सप्लोजन होता है, ब्लैक होल मर्ज करते हैं जैसे यहाँ पे कर रहे हैं, तो ये जो फैब्रिक है, जो कपड़ा है स्पेस टाइम वाला, वो कभी स्ट्रेच हो जाता है, कभी स्क्वीज हो जाता है। और जब वो स्ट्रेच और स्क्वीज होता है तो उसको ही यहाँ पे ऑब्जर्व किया जाता है लेजर लाइट के द्वारा, जिसे हम लोग बाद में ग्रेविटेशनल वेव का नाम दे देते हैं। तो लीगो इंडिया प्रोजेक्ट, ये पुराना आर्टिकल था, ये थोड़ा सा देख सकते हो। हंगोली डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र के अंदर इसको बनाया जाएगा एक ऑब्जर्वेटरी को, ठीक है। इसके बहुत सारे बेनिफिट होंगे हमें। तो अपार्ट फ्रॉम अदर बेनिफिट्स, के साइंस के साथ कोलैबोरेशन करेंगे वर्ल्ड के साथ एंड ऑल दैट, वो तो ऑफ कोर्स है ही। एक बहुत बड़ा बेनिफिट ये भी है कि इसमें जॉब्स बहुत क्रिएट होंगी, हाई लेवल स्किल्ड जो है जॉब्स क्रिएट होंगी साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और मैथमेटिक्स वाले फील्ड में। ये बहुत बड़ी बात है, है ना। और यार देखिए, इंडिया एक डेवलप कंट्री है, हम लोग विश्व गुरु बनना चाहते हैं, टेक्नोलॉजी में वर्ल्ड लीडर बनना चाहते हैं, तो शुरुआत तो आज से ही करनी पड़ेगी। अमेरिका में जो 2015 में लीगो एक्सपेरिमेंट किया गया था, उसकी शुरुआत एक्चुअली 1970 में हो गई थी। सोच के देखिए, 30-40 साल पहले उन्होंने उस प्रोसेस को शुरू कर दिया था, तब जाके कहीं रिजल्ट आता है। तो एक दिन में रिजल्ट नहीं आएगा, तो इसलिए इंडिया को अभी इन्वेस्ट करना यहाँ पे बहुत जरूरी है, राइट। तो ये कुछ कुछ चीजें इसके अंदर बताई गई हैं। अपार्ट फ्रॉम अदर बेनिफिट्स, वो तो ऑफकोर्स होगा ही, लेकिन ये जॉब्स वाला भी आप कर सकते हो। लाइक माइंडेड लोग साथ में आते हैं और अमेरिका इंडिया जिस तरह से आपस में खास मित्र बन के उभरे हैं, तो कहीं ना कहीं टेक्नोलॉजी, डिफेंस वगैरह में हमें इसका बेनिफिट मिलेगा। और ये लीगो से आप आराम से देख सकते हो, ठीक है। तो इसके लिए भी अच्छा खासा कंटेंट है। आ, आज वाला कंटेंट तो ज़्यादा डिटेल नहीं था, लेकिन ये पुराना कंटेंट जो आप देख रहे हो, कहाँ चला गया, <laughs> हाँ ये वाला कंटेंट, ये कंटेंट पुराना कंटेंट है, आपके पास शायद ऑलरेडी होगा, नहीं है तो इसलिए मैंने दोबारा से स्लाइड इसके अंदर ऐड कर दी थी। तो Prelims और Mains दोनों के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। तो आप इसको देख लीजिए। एक हमारे यहाँ पे इंटरव्यू है सीसीटीवी वगैरह के बारे में, एडिशनल आर्टिकल है, अगर इसको पढ़ना चाहो तो आप पढ़ सकते हो, नहीं पढ़ना चाहो तो छोड़ दो, कोई ऐसा नहीं है। कभी फ्यूचर में कोई खास आर्टिकल नहीं, नहीं आएंगे पेपर में तो इसको हम लोग डिस्कशन कर लेंगे, ठीक है बच्चों। तो आज के लिए इतना ही है। Thank you very much, all the best, जय हिंद।